नमस्कार किसान साथियों, मेरा नाम जितेंद्र कुमार है और मैं आज आपसे एक विशेष टॉपिक पर बात करूंगा जिसको आपने थंबनेल पर पढ़ा है, जिसके अंदर हम बात करेंगे किसान साथी किस प्रकार से यूरिया का एक जैविक विकल्प अपने यहाँ पर अपना सकते हैं जो कि बिल्कुल फ्री है। क्योंकि किसान साथियों, अपने यहाँ पर जब हम खेती करते हैं तो उसके अंदर सबसे बड़ा जो खर्चा है वो तीन पोषक तत्वों के लिए होता है, जिसको अपन मुख्य पोषक तत्व कहते हैं फसलों के लिए। तो उनका नाम होता है एन पी के। साथियों, एन पी के का अर्थ होता है नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। ये मुख्य पोषक तत्व होती है अपनी फसल के लिए, उनकी बढ़वार के लिए, जड़ों की ग्रोथ के लिए, रोगों की प्रतिरोधकता के लिए, साथ ही प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए, उत्पादकता को बढ़ाने के लिए, इसके साथ ही भूमि सुधार के लिए भी ये तीनों पोषक तत्व बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो अपन अपनी खेती के अंदर इनके लिए यूरिया, डीएपी और पोटास का इस्तेमाल करते हैं। नाइट्रोजन के लिए अपन यूरिया का इस्तेमाल करते हैं, फास्फोरस के लिए अपन डीएपी का इस्तेमाल करते हैं और पोटास के लिए हम पोटेशियम का इस्तेमाल करते हैं, जिसको अपन आम भाषा में एमओपी बोलते हैं, लाल पोटास बोलते हैं। साथियों, ये खर्चा अपने खेतों के अंदर सबसे बड़ा होता है। तो आज अपन बात करें किस प्रकार से किसान साथी अपने यहाँ पर इन पोषक तत्वों का विकल्प अपने यहाँ पर जैविक रूप से अपना सकते हैं और जो खर्चा इन पोषक तत्वों के लिए हो रहा है, यूरिया, डीएपी और पोटास, मतलब एनपीके के लिए हो रहा है, वो सारा का सारा आप कम कर सकते हैं या आधा कर सकते हैं। साथियों, इस बारे में अपन बात करते हैं। ये एक स्पेशली मैं वीडियो की सीरीज़ बनाऊंगा। आज सिर्फ बात करेंगे अपन नाइट्रोजन के बारे में। किसान साथी किस प्रकार से यूरिया का जैविक विकल्प अपने यहाँ पर देख सकते हैं, तैयार कर सकते हैं। तो साथियों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं बात करूंगा, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, साथ ही आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और इसी प्रकार से मैं खेती की जानकारी आपको वीडियो के माध्यम से देता रहता हूँ, इस चैनल के माध्यम से देता रहता हूँ। तो आप बेल आइकन के निशान को दबाकर भी अपने आप पर ऐसी जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं ताकि आने वाली जो वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और इसी प्रकार से अन्य जानकारी आप चाहते हैं तो हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। साथियों, शुरू करते हैं यूरिया के जैविक विकल्प के बारे में। इस बारे में बात करने से पहले अपन यूरिया के बारे में बात करते हैं कि यूरिया क्या है और फसलों के अंदर किस प्रकार से काम करता है। साथियों, जिस पोषक तत्व की अपने पर्यावरण के अंदर अधिकता है, मतलब नाइट्रोजन के लिए अपन यूरिया का इस्तेमाल करते हैं और उसकी पर्यावरण के अंदर सबसे ज़्यादा अधिकता है, मतलब पर्यावरण के अंदर अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन पाया जाता है और जिसके लिए अपन अपने खेतों के अंदर यूरिया का इस्तेमाल करते हैं। मतलब ये एक प्रकार से विडंबना है। परंतु साथियों, इसका इस्तेमाल अपने को क्यों करना पड़ता है? क्योंकि पौधे नाइट्रोजन को डायरेक्ट नाइट्रोजन के रूप में ग्रहण नहीं करते। मतलब पौधे हैं वो ना तो पत्तों के माध्यम से उसको ग्रहण करते हैं, वो सिर्फ जड़ों के माध्यम से नाइट्रोजन को ग्रहण करते हैं।
और वो भी नाइट्रेट के रूप में, मतलब जो वातावरण के अंदर आप पढ़ते हैं, समझते हैं, तो ये होता है नाइट्रोजन, जो कि अठहत्तर परसेंट के रूप में वातावरण में, पर्यावरण के अंदर उपलब्ध है। और इसको कन्वर्ट करते हैं उच्च दाब, उच्च ताप, फिर इसको ठंडा करते हैं। ये जो प्रक्रिया होती है, इस प्रक्रिया के द्वारा इसको यूरिया में कन्वर्ट करते हैं। जो यूरिया होता है वो नाइट्रोजन का एक रूप है एमाइड के रूप में, और जब उसको मैं खेत के अंदर डालूँगा, खरीद कर लाऊँगा, उसको खेत के अंदर डालूँगा, तो जो एमाइड के रूप में यूरिया है वो टूटकर अमोनिया में बदल जाता है और अमोनिया से टूटकर वो नाइट्रेट में बदलता है। तो मतलब पौधे जिस रूप में नाइट्रोजन को ग्रहण करते हैं वो होता है नाइट्रेट। तो मैंने यूरिया इस्तेमाल किया आज और उसका परिणाम फसलों के अंदर देखने को मिलता है लगभग पाँच से सात दिन बाद। तो ये जो टाइम पीरियड है इसके अंदर जो नाइट्रोजन है वो अपने रूप को कन्वर्ट करता है, पहले एमाइड से अमोनिया में कन्वर्ट होगा, फिर उसके बाद नाइट्रेट में बदल देगा, जिसको पौधे ग्रहण कर लेंगे। तो साथियों, अगर यूरिया का इस्तेमाल ना करते हुए अपन जो पर्यावरण के अंदर नाइट्रोजन है, पर्यावरण के अंदर जो अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन है, वो अगर डायरेक्ट पौधों तक पहुंच जाए तो अपने को यूरिया का इस्तेमाल नहीं करना होगा। जो कि क्योंकि यूरिया जो खाद है उसकी इजाद लगभग पचास साल सौ साल पहले हुई है। उससे पहले भी, क्योंकि खेती अपनी लगभग दस हज़ार साल पुरानी है, उससे पहले अपन कोई यूरिया खाद नहीं डालते थे, परंतु वहाँ पर उत्पादन हो रहा था, पौधे ग्रोथ कर रहे थे, जो कि किसके माध्यम से करते हैं, नाइट्रोजन के माध्यम से। तो ये क्या कारण था ताकि वो जो नाइट्रोजन पर्यावरण के अंदर है वो पौधों को मिल पा रही थी। इसका मुख्य सोर्स होता है, इसका मुख्य स्रोत है Rhizobium एजिटोबैक्टर, जो कि क्या करते हैं, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं, मतलब नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। वातावरण से जो नाइट्रोजन है अठहत्तर परसेंट उसको ग्रहण करते हैं और भूमि और पौधों के लिए फिक्स कर देते हैं, ताकि जब भी उनको आवश्यकता होगी, जब भी उनको नीड होगी, तब वो वहाँ से नाइट्रोजन ग्रहण कर लेंगे और अपना विकास करेंगे और प्रोडक्शन देंगे, उत्पादन देंगे, अनाज का उत्पादन करेंगे। तो साथियों, ये जो प्रक्रिया है किसके माध्यम से होती है, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने वाले बैक्टीरिया के माध्यम से, जो जिसे कहते हैं अपन Rhizobium एजिटोबैक्टर। अगर इसकी संख्या अपन भूमि के अंदर बढ़ा दें तो अपने को अलग से यूरिया का इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा, जो कि लगभग दस हज़ार साल से चलता आ रहा है अपने वातावरण के अंदर, अपने पर्यावरण के अंदर, अपने खेतों के अंदर। एक प्रकार से नेचुरली यूरिया बनाने की फैक्ट्री अपनी भूमि के अंदर मौजूद है। और ये फैक्ट्री सिर्फ दलहनी पौधों, दलहनी फसलों या फिर जिसके फलियां लगती है उन्हीं पेड़ों के नीचे उपलब्ध होती है। तो इसीलिए अपन देखते हैं फसल चक्र, क्रॉप साइकिल के बारे में आजकल जानकारी जा-, दी जाती है कि अगर आप अपने यहाँ पर खेती करते हैं तो फसल चक्र जरूर अपनाएं कि अगर आपने एक साल अपने यहाँ पर अनाज वर्गीय फसलों की खेती की है तो अगली बार यहाँ पे दलहनी फसलों की खेती जरूर कीजिए, क्योंकि दलहनी फसलों की जड़ों में गांठें पाई जाती है और उन गांठों के अंदर जो मैंने फैक्ट्री का नाम बताया Rhizobium एजिटोबैक्टर, वो पाया जाता है और उसकी वजह से वातावरण के अंदर जो नाइट्रोजन है वो फिक्स हो जाती है भूमि के अंदर, और जो दलहनी फसलें हैं वो तो क्या करती है, नाइट्रोजन ग्रहण करती है और कुछ मात्रा में नाइट्रोजन भूमि के अंदर छोड़ दी जाती है। और आने वाली जो फसलें हैं जिनको अपन जो अनाज वर्गीय फसलें वहाँ पर बोएंगे तो उनको नाइट्रोजन यूरिया का कम इस्तेमाल करके भी अपन उत्पादित कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर क्या थी, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाली फैक्ट्री Rhizobium एजिटोबैक्टर पहले से उपलब्ध थे दलहनी फसलों के बदौलत। तो इसलिए अपने को अपने यहाँ पर क्या करना होगा, सबसे पहले फसल चक्र अपनाना होगा। अपन जो भी अपने फसल लगा रहे हैं उनको बदल बदल के लगाना होगा। एक बार आपको दलहनी फसलों का इस्तेमाल ज़रूर करना है और उसके बाद अगली जो फसल है उसमें क्या करना है, वो आपको अनाज वर्गीय फसल का चयन करना है। इसी प्रकार से आपको अपने यहाँ पर खेती करनी है। तो सबसे पहला पॉइंट हो गया फसल चक्र को आपको अपनाना है। इसके साथ ही जिन पेड़ों पर फलियां लगती है, चाहे वो शीशम हो या अन्य कोई पेड़ हो, उनका आपको अपने यहाँ पर मेड़ों के ऊपर रोपण करना है, ताकि उनकी जो जड़ें, क्योंकि जो दलहनी फसलें होती हैं उनका टाइम पीरियड बहुत कम होता है, लगभग तीन से चार महीनों में वो तैयार हो जाती है, तो वो कम समय होता है। जबकि जो पेड़ होंगे उनकी जड़ें क्या होगी, काफ़ी ज़्यादा लंबाई में होगी, डीपली होगी, गहराई में होगी, तो वो क्या करेंगे, वो ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन का उत्पादन करेंगे, उनकी जड़ों के अंदर ज़्यादा गांठें होगी, तो जो भी फसल उनके नीचे या आसपास लगाएंगे तो उनको डायरेक्टली नाइट्रोजन की पूर्ति होती रहेगी। इसके अलावा अपन क्या करेंगे, अपन अपने यहाँ पर Rhizobium एजिटोबैक्टर जो बैक्टीरिया होते हैं नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले, उनका संवर्धन करेंगे। संवर्धन किस प्रकार से करेंगे, मार्केट में अपन देखते हैं अलग-अलग प्रकार से Rhizobium एजिटोबैक्टर की पैकेट मिलते हैं, इफको के मिलते हैं जो कि सबसे बड़ी सहकारी संस्था है, कृभको के मिलते हैं, अन्य मार्केट में अलग-अलग कंपनियों के देखने को मिलते हैं। तो उनको खरीदना है, फिर उसके बाद उनको संवर्धित करना। संवर्धित किस प्रकार से करना, मतलब उनको भोजन खिलाना है, उनको पालना है, और उनको पालने के बाद जब वो बहुत संख्या में मतलब क्या हो जाए, मल्टीप्लाई हो जाए, अपनी संख्या को बहुत ज़्यादा बढ़ा ले, तो उसके बाद अपने को क्या करना है, खेतों के अंदर इस्तेमाल करना है। और इससे क्या होगा, इससे होगा ये कि आपके खेतों के अंदर नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाले बैक्टीरिया की संख्या इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि आपको अलग से नाइट्रोजन के लिए यूरिया का इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा। क्योंकि जब यूरिया अपन इस्तेमाल करते हैं तो ऐसा नहीं होता कि प्रत्येक समय पौधा नाइट्रोजन के लिए मरा जा रहा है और जब भी अपन इस्तेमाल करेंगे उस समय सौ प्रतिशत उसको आवश्यकता नहीं। जब पौधा ग्रोथ कर रहा होता है तो उस समय अपन जब यूरिया का इस्तेमाल कर देते हैं तो सिर्फ दस प्रतिशत नाइट्रोजन वो ग्रहण कर पाता है। उसके पास कोई स्टोर ग्रह, कोई भंडारण ग्रह नहीं है कि वो नाइट्रोजन को भंडार कर लेगा, अपने यहाँ पर रख लेगा और जब भी उसको ज़रूरत पड़ेगी तो वहाँ से वो निकाल लेगा। तो क्या होगा, वो दस परसेंट नाइट्रोजन ग्रहण कर लेगा, बाकी जो नब्बे परसेंट जो अपने यूरिया डाला वो क्या होगा, वो पानी के साथ बारिश के साथ बहकर चला जाएगा, नदी नालों को प्रदूषित करेगा, अपने यहाँ पर बारिश के साथ लीचिंग के माध्यम से वो भूमिगत जल में चला जाएगा, उसको प्रदूषित करेगा। तो क्या हो रहा है, जो अपन यूरिया इस्तेमाल कर रहे हैं वो सिर्फ दस से पंद्रह परसेंट तीस परसेंट तक फसलों को काम में आता है, बाकी क्या हो जाता है, व्यर्थ चला जाता है कि कहाँ पर। और ये व्यर्थ जाने वाला यूरिया, व्यर्थ जाने वाला जो खाद है वो क्या करता है, हमेशा प्रकृति को नुकसान पहुंचाता है, क्योंकि इसका जो इसको बनाया जा रहा है वो कृत्रिम रूप से इसको बनाया जा रहा है, तो इसलिए ये क्या करता है, प्रकृति को नुकसान पहुंचाता है। जबकि अगर अपन Rhizobium एजिटोबैक्टर का संवर्धन करते हुए अपने आप पर उसकी संख्या को मल्टीप्लाई कर देंगे, बढ़ा देंगे, तो क्या होगा, अपने को यूरिया का इस्तेमाल ही नहीं करना पड़ेगा। तो साथियों, इस प्रकार से अपन यूरिया का एक जैविक विकल्प तैयार कर सकते हैं जो कि हजारों सालों से अपने खेतों के अंदर उगते विद्यमान है। बस उसको संख्या को बढ़ाना है अपने को। यहाँ पर जो कार्बनिक पोषक तत्व है, कार्बनिक पदार्थ है, उनकी संख्या को बढ़ाना है लगातार, और उनके बढ़ने से क्या होगा, जो नीचे पड़े जो Rhizobium एजिटोबैक्टर जीवाणु है वो क्या करेंगे, उनको खाएंगे, वो एक प्रकार से उनका भोजन होगा और अपनी संख्या को लगातार बढ़ाएंगे। तो इस प्रकार से अपने को खेती करनी है ताकि अपना जो बजट है वो इन तीन पोषक तत्वों के लिए व्यर्थ ना जाए, यूरिया, डीएपी और पोटाश के लिए। तो साथियों, ये जानकारी किस प्रकार की लगी, अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और साथ ही इसी प्रकार की अन्य जानकारी हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं, तो हमें कमेंट के माध्यम से अन्य जानकारी के बारे में प्रोत्साहित कर सकते हैं। धन्यवाद साथियों।